Assalamu alaikum, class 4 students, please open your book, page number 46. Today, we start our lecture from chapter 6, question number 2. What do you know about rabi crops? Rabi crops के बारे में आप क्या जानते हैं? Last lecture में हमने reef crop पढ़ा था, इस lecture में हम rabi crops पढ़ेंगे. इसका solution देखे हैं, इसका answer देखें. Rabi is the winter season, यह winter season में लगाई जाती है. Starting from October to December, एक्टूबर से December तक लगाई जाती है. And harvested और काटी जाती है in April and May. May और April में यह काटी जाती है, यानि कि जब पक कर त्यार हो जाती है, तो फसल की पटाई की जाती है. तब ही वो हमारे तक पहुँचती है. रभी क्रॉप्स और बीड इन रभी क्रॉप्स में जो फसले शामिल हैं, उनमें हैं, बीड, गंदुम, बारले, जों, आउल, सीर्स, यानि के जिन बीजों से तेल निकलता है. And ग्रैम्स, चना. यह सब फसले रभी क्रॉप्स में शामिल हैं. आज आप इस क्वेस्टिन को लेंड करेंगे, अपनी कॉपी पर भी राइट करेंगे, लेंड करने के बाद अपने पेर्ट्स को सनाएंगे. Thank you, अलाहफिस.